Hi guys, welcome to Deo study affairs YouTube channel. So guys, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे National Payment Corporation of India ने एक on device UPI lite wallet launch किया है, जो कि स्मॉल वैल्यू ट्रांजैक्शन में काम देगा, जो कि ऑफलाइन मोड में भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। देखिए, the National Payment Corporation of India, जिसको हम लोग NPCI के नाम से जानते हैं, will launch on device wallet, on device wallet that is UPI lite for UPI users, which will enable small value transaction in an offline mode. जी हाँ दोस्तों, आप लोग जो यूपीआई ट्रांजैक्शन करते हैं, जिसको पीयर टू पीयर कनेक्शन भी बोलते हैं, वो हमेशा क्या हम लोग कैसे करते हैं, ऑनलाइन करते हैं। आप पे आपके फ़ोन में नेट होना ज़रूरी है, लेकिन इसमें क्या होगा, आप ऑफलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और एक वॉलेट स्टोर होगा। जैसे आप पेटीएम में वॉलेट होता है, you Amazon का वॉलेट होता है, लेकिन आप यूपीआई का वॉलेट नहीं होता। UPI direct bank to bank transfer करता है, लेकिन ये UPI LIGHT जो सर्विस ला रही है गवर्नमेंट NPCI, इसमें एक वॉलेट आपको प्रोवाइड की जाएगी जिसमें आप छोटे अमाउंट का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। आगे बढ़ते हैं guys. This functionality enables transactions without additional factor authentication और यूपीआई पिन। इस, इस फंक्शनैलिटी में, इस जो UPI LIGHT है, इसमें आप बिना पिन डाले ही आप पैसा डाल सकते हैं, ठीक है। इसके पिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, या तो एडिशनल फैक्टर ऑथेंटिकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही यूपीआई पिन की ज़रूरत पड़ेगी। किसके द्वारा डिज़ाइन किया है? NPCI, National Payment Corporation of India. It will be launched as a pilot with multiple banks and app providers in next, आने वाले दस दिनों में ये लॉन्च हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इसके कुछ लिमिट्स हैं। तो लिमिट्स इन UPI LIGHT क्या है? Upper limit of the payment transaction rupees two hundred, total limit of the balance for an online device wallet rupees two thousand at any point of time. तो देखिए बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, लिमिट्स क्या है इसके। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि UPI LIGHT का लिमिट क्या है। तो maximum limit on device wallet में कितने पैसे हो सकते हैं, तो दो हज़ार ही हो सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। और आप कितना का ट्रांजैक्शन मैक्सिमम कर सकते हैं, तो दो सौ का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है, मैक्सिमम आप दो सौ का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और वॉलेट में मैक्सिमम अमाउंट दो हज़ार रुपये हो सकता है। रीज़न बिहाइंड दिस लॉन्च, इसके लॉन्च के लिए पीछे क्या रीज़न हो सकता है? तो देखिए, as per various study about half the UPI transactions have a transaction value up to two hundred and about seventy five percent of the total volume of the retail transaction in India are below rupees hundred. तो आप जैसे बता सकते हैं कि जो कि ट्रांजैक्शन वैल्यू है वो हमें वो दो ही सौ के करीब रहता है। हाफ द यूपीआई जितना भी है, जितना भी यूपीआई ट्रांजैक्शन इंडिया में होते हैं उसका आधा जो है वो दो सौ ही के करीब होता है और पचहत्तर परसेंट टोटल वॉल्यूम का सौ के नीचे होता है। समझ रहे हैं? Also in In 2022 RBI notified a framework for facilitating small value digital payment in offline mode. और rbi ये बोला, एक नोटिफाइड किया गया था कि एक small value digital payment offline mode में वो निकालेगा। So catering to both scenarios this development has been made. तो दोनों को मद्देनजर रखते हुए ये डेवलपमेंट किया जा रहा है। की पॉइंट्स क्या है आप देख सकते हैं। In the first phase, UPI Lite will process transaction in near offline mode, that is debit offline and credit online. मतलब कि घटेगा पैसा आपका ऑफलाइन लेकिन क्रेडिट होगा ऑनलाइन। आप समझ रहे हैं? आप अगर पैसा आपको भरना है तो वो डेबिट हो जाएगा ऑफलाइन, लेकिन आपको अगर वॉलेट में पैसा लोड करना है, जैसे कि क्रेडिट करना है, तो वो ऑनलाइन ही मोड से होगा। And after that both transaction will process offline. और कुछ दिनों बाद वो ऑफलाइन हो जाएगा, तब देखा जाएगा जब बग्स अगर निकलेंगे तो उसको सुधारा जाएगा और दोनों चीज़ को ऑफलाइन मोड पे ले आ जाएगा। When all parameters in the pilot will be successfully achieved, then in a full scale commercial launch will be declared. जैसे ही पूरा अगर फर्स्ट फेज, जैसे कि कोई प्रोडक्ट को टेस्ट किया जाता है, वो अगर सक्सेसफुली अगर वो टेस्ट हो जाएगा, बढ़िया से अगर लॉन्च हो जाएगा, तो उसको कमर्शियली ऑल ओवर इंडिया उसको लॉन्च किया जाएगा, बड़े बड़े स्केल पे लॉन्च किया जाएगा। It should be noted that the replenishment of funds, that is funds allocated from users bank account to UPI Lite will be allowed only in online mode. ठीक है, जो कि रिप्लेनिशमेंट ऑफ फंड, अगर आपको फंड दोबारा भरना है from the users bank account to UPI Lite, it will be allowed, तो वो ऑनलाइन मोड में ही होगा। सिंपल सा बात है। NPCI has set a target of 1 billion UPI transaction daily in the next 3 to 5 years. तो NPCI जो है national payment corporation of India, 1 billion UPI transaction next 3 से 5 साल पे टारगेट सेट किया गया है। तो about national payment corporation of India के बारे में जान लेते हैं कि ये national payment corporation of India है क्या। तो देखिए सीईओ और एमडी दिलीप एसबे हैं, ठीक है, हेडक्वार्टर्स का मुंबई महाराष्ट्र है। और ये कुछ कुछ प्रोडक्ट लॉन्च किया है, जैसे रुपए कार्ड, रुपए कार्ड इंडिया का है जो कि national payment corporation of India चलाता है। इमीडिएट पेमेंट सर्विस सबको पता है, national automated clearing house, Aadhaar bridge payment bridge, system enabled payment system, national financial switch, UPI Bharat bill payment solution system and national electronic toll collection. तो ये सब जितने भी हैं सब national payment corporation of India के द्वारा हैंडल किए जाते हैं। सो, यही तक है आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो Deo study affairs YouTube channel को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। Thank you.